बाहर के किसी ऐसे देश में रहना जहाँ धार्मिक आजादी हो वाकई अलग बात होती है।
हम सभाएँ कर सकते हैं, सुसमाचार का ऑनलाइन प्रचार कर सकते हैं।
पहले ऐसा करना
हे, लीरोय, लीरोय, क्या तुमने देखा?
हा?
बहुत बड़ा हंगामा हो गया।
क्या क्या हंगामा हो गया?
हमारे कलीसिया के चर्चा समूह में हंगामा मचा हुआ है, देखो जरा।
चर्चा समूह में हंगामा? ऐसा लगता है भाई झांग ने कोई सवाल पोस्ट किया है जिस पर वो सबसे चर्चा करना चाहते हैं।
हाँ? हाँ?
<laughs>
हे प्रभु, क्या ये प्रश्न तुम्हें सामान्य सा लग रहा है?
आ,
क्या असल में त्रित्व का अस्तित्व है? त्रित्व का अस्तित्व? वो लोग त्रित्व पर सवाल उठा रहे हैं। ये तो बहुत ही गंभीर मामला है।
आ, और अब दूसरे भाई बहन भी अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं।
बिल्कुल दे रहे हैं।
जरा ये पोस्ट देखो।
हाँ?
भाई झांग, क्या आप वाकई गंभीर हैं? हम लोग परमपिता, पुत्र और पवित्र आत्मा में आस्था रखते हैं। क्या यह त्रित्व नहीं है?
बिल्कुल सही।
यह हमारी आस्था की बुनियाद है।
हाँ?
आखिर त्रित्व पर शक करने के आपके साहस या आत्मविश्वास का आधार क्या है?
हे, यहाँ क्या चल रहा है? भाई झांग को कार्य और प्रचार प्रसार करते तीस साल से ज्यादा हो गए। वो बाइबल को समझते हैं, तो फिर वो त्रित्व पर शक कैसे कर सकते हैं?
बिल्कुल ठीक बात है।
हाँ?
क्यों भाई झांग, आप त्रित्व के अस्तित्व पर विश्वास क्यों नहीं करते?
हाँ।
जरा बताएँगे?
हाँ, भाई पीटर भी चुप नहीं रह सकते।
लगता है भाई चैन बिल्कुल शांत रहना चाहते हैं।
हाँ?
सब लोग तसल्ली रखें और जरा शांत रहें।
हाँ? खैर,
भाई झांग के अपने विचार और मत हैं, उन्होंने कुछ सोचकर ही ऐसा सवाल पोस्ट किया होगा।
ऐसा नहीं चलेगा।
अरे कहां जा रहे हो, वापस आ जाओ।
भाई झांग से खुद पूछने जा रहा हूं कि उन्होंने त्रित्व पर शक किया क्यों? ये तो
ओह, तो फिर जाने की जरूरत नहीं है, मैं पहले ही जाकर उनसे पूछ चुका हूं।
हाँ? तो फिर मुझे जल्दी से बताओ कि ये सब आखिर हो क्या रहा है?
मैं, मैंने उनसे पहला सवाल यही किया था, भाई झांग, हमारे पादरी ने बचपन से हमें बताया है कि परमेश्वर एक त्रित्व है।
हाँ। हम्म। हे, पादरी ने हमें तब से बताया है जब से वो बच्चे थे।
आ, हमने बचपन से पादरी को कहते हुए सुना है कि परमेश्वर एक त्रित्व है।
आह। आह।
तुम ये बात भूल गए क्या?
हाँ, ये बात तो सबको रटी हुई है।
हम्म, ऐसा कहा जाता है कि प्रभु यीशु के आने के 300 साल से भी ज्यादा समय से नाइसिया की परिषद में सभी देशों के धार्मिक अगुवों में जबरदस्त बहस हुई कि परमेश्वर एक है या त्रित्व है, लेकिन परिषद में कोई नतीजा नहीं निकला।
हाँ। हाँ? हम्म।
बाद में एक सदी से भी ज्यादा की गर्मा-गर्म बहस के बाद
हम्म।
आखिरकार परमेश्वर के त्रित्ववादी सिद्धांत पर बहस का समाधान निकला।
हाँ? हाँ?
और तब जाकर यह ईसाइयत का अटल विश्वास बना।
ए, तुमने सुना क्या?
हाँ,
त्रित्ववादी सिद्धांत पर धार्मिक अगुवों का एकमत होना कितना ज्यादा मुश्किल था।
बिल्कुल।
ये वाकई बहुत मुश्किल था। हाँ। तो भाई झांग का इस पर क्या कहना है?
ये ये शर्मनाक है।
ए, ए, हाँ?
यही कि जिस त्रित्ववादी सिद्धांत पर धार्मिक अगुवे इतनी मुश्किल से एकमत हुए, उसका प्रभु यीशु के वचनों में कोई आधार ही नहीं है।
हाँ? हाँ? नहीं है क्या?
है क्या?
हाँ?
क्या प्रभु यीशु ने कभी कहा कि परमेश्वर त्रित्व है?
लेकिन प्रभु यीशु नहीं, नहीं कहा।
उसने कहा? तो क्या पवित्र आत्मा ने कहा?
आ?
नहीं।
क्या किसी नबी या प्रेरित ने कभी बाइबल में परमेश्वर के त्रित्व होने की गवाही दी?
नहीं, कभी नहीं दी।
हाँ, केवल एक ही सच्चा परमेश्वर है।
हाँ?
परमेश्वर ने कभी नहीं कहा कि वो एक त्रित्व है, और बाइबल में भी इसका कोई उल्लेख नहीं है।
हाँ? हाँ?
तो धार्मिक अगुवों ने यह कहने का आत्मविश्वास, साहस या आधार कहां से हासिल किया कि परमेश्वर एक त्रित्व है?
हाँ? हाँ? तो वो अपने मूल प्रश्न पर ही लौट गए।
हाँ, सवाल यह है कि क्या भाई झांग की बात तर्कसंगत है?
हो सकता है तर्कसंगत हो, लेकिन ये त्रित्ववादी सिद्धांत हवा में से तो नहीं आया ना? इसका एक आधार है।
क्या आधार है?
देखो, प्रभु यीशु ने कहा, इसलिए तुम जाओ, सब जातियों के लोगों को चेला बनाओ और उन्हें पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम से बपतिस्मा दो।
ओ, हम दो जिसमें एक जान जैसे हैं।
आ, आ,
महान लोग एक जैसा सोचते हैं।
सही है ना?
धार्मिक जगत के पादरियों और एल्डरों ने त्रित्ववादी सिद्धांत को बाइबल में दिए गए परमपिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के आधार पर समझाया है।
हाँ। हाँ? बिल्कुल सही कहा। ये हमारे पादरी की भूमिका में है।
हा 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 हा। भाइयों और बहनों, देखिए, हमारा मानना है कि परमेश्वर एक त्रित्व है, क्योंकि परमेश्वर, परमपिता, पुत्र और पवित्र आत्मा इन तीनों अलग-अलग व्यक्तियों का मिश्रण है।
हाँ। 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 ऐ, ठीक।
हर एक व्यक्ति में परमेश्वर की पूरी दिव्यता है और वो एक ही सत्ता में समान रूप से मौजूद है।
बिल्कुल सही।
इसलिए बात इतनी सी है कि जिन तीन व्यक्तियों से मिलकर त्रित्व बना है ये अलग-अलग हैं, लेकिन फिर भी परमेश्वर तीन नहीं एक ही है।
हाँ। हम्म। आ, अगर तुमने ये बात भाई जांग से कही होगी तो उनकी बोलती बंद हो गई होगी ना?
कहने के लिए कुछ बचा ही नहीं था, तो मैंने उनकी बात सुनी।
<laughs> एकदम सही। हाँ? हाँ? तो क्या तुम्हारी बोलती बंद हो गई?
भाई ली, प्रभु यीशु ने कहा था और उन्हें पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम से बपतिस्मा दो।
हाँ।
पर क्या प्रभु यीशु ने ऐसा कहा कि परम पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा तीनों एक ही हैं? क्या उसने ऐसा कहा कि परमेश्वर में तीन व्यक्ति हैं?
नहीं, लेकिन क्या परमपिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के विचार का अभिप्राय यही है ना कि परमेश्वर तीन अलग अलग व्यक्तियों से मिलकर ही बना है?
अगर तुम्हारा तर्क यही है तो जरा मुझे बताओ, परम पिता कौन है,
हाँ? हाँ? <laughs> यहोवा परमेश्वर, प्रभु यीशु।
पुत्र कौन है और पवित्र आत्मा कौन है?
हाँ, पवित्र आत्मा तो पवित्र आत्मा है, यानी हाँ?
तो क्या परमपिता पवित्र आत्मा है?
हाँ?
क्या पुत्र का सार पवित्र आत्मा है?
प्रभु यीशु को पवित्र आत्मा ने धारण किया था, उसका सार पवित्र आत्मा था।
तो क्या परमपिता, पुत्र और पवित्र आत्मा एक ही आत्मा है?
हाँ? हाँ, अब ये जाहिर है वे एक ही आत्मा है। हाँ?
चूंकि वे एक ही हैं तो फिर हम उन्हें तीन व्यक्ति क्यों कहते हैं?
वो तो हाँ?
यकीनन तीन व्यक्ति यानी तीन अलग-अलग आत्माएं, तीन अलग-अलग आत्माएं यानी तीन अलग-अलग परमेश्वर।
देखो, पर
क्या यह एक सच्चे परमेश्वर के तथ्य का खंडन नहीं करता है?
हाँ, क्या भाई झांग ने इसी तरह तुम्हारे साथ सहभागिता की थी?
हाँ।
जरा रुको, मुझे सोचने दो।
हाँ, सोचो।
केवल एक ही परमेश्वर है और एक ही पवित्र आत्मा। परमेश्वर त्रित्व है तो वो तीन व्यक्ति हैं। तीन व्यक्ति यानी तीन परमेश्वर, तीन परमेश्वर यानी तीन आत्माएं।
हाँ।
हाँ, ये तो गलत है। एक, तीन, तीन, एक। हाँ, अरे इसमें विरोधाभास क्यों है?
एक परमेश्वर में आस्था तीन की आस्था में बदल गई। बेशक विरोधाभास है।
लेकिन ये तो विरोधाभास नहीं हो सकता।
नहीं हो सकता? हाँ।
ये सच है कि केवल एक ही परमेश्वर है, लेकिन ए, एक ही परमेश्वर तीन भागों से मिलकर बना है, परमपिता, पुत्र और पवित्र आत्मा।
<laughs> लेकिन
ये तीनों मिलकर एक ही परमेश्वर को पूर्ण बनाते हैं और उसी को स्वयं परमेश्वर कहा जाता है, है ना? आ, अगर तुमने भाई झांग को ऐसा उत्तर दिया होता तो उनकी बोलती बंद हो जाती।
ओ, मैंने उनसे यही तो कहा, लेकिन फिर भी अवाक मैं रह गया।
हाँ? अच्छा, देखा आपने? लेकिन एक मिनट, पर ऐसा उन्होंने क्या कहा कि तुम अवाक रह गए?
हाँ। <clears throat> भाई ली, एक ही परमेश्वर है और एक ही उसका आत्मा है।
हाँ? हम्म।
त्रित्व के सिद्धांत के मुताबिक परमपिता, पुत्र और पवित्र आत्मा हर एक का अपना विशिष्ट सार है और हर एक विशिष्ट व्यक्ति है, यानी परमेश्वर तीन भागों से मिलकर बना है।
हाँ? हाँ?
क्या इसका अर्थ तीन अलग अलग परमेश्वर और तीन अलग अलग आत्माएँ नहीं है?
हाँ।
वो कैसे जुड़कर एक बन सकते हैं?
हाँ, जैसे तीन प्यालों के पानी को एक में मिलाया जा सकता है, वैसे ही तीन आत्मा मिलकर एक हो सकती हैं।
तो जैसे तीन प्यालों के पानी को एक में मिलाया जा सकता है, वैसे ही तीन आत्माओं को एक में मिलाया जा सकता है।
हाँ? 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 ऐसा मान लेने में कोई गलत बात तो नहीं है ना?
<laughs> मैं इसे गलती नहीं कहूँगा, बल्कि बेवकूफी कहूँगा।
आ, हाँ, हाँ?
अ, क्या तुम परमेश्वर के आत्मा को भौतिक पदार्थ नहीं बना रहे हो? हम परमेश्वर के आत्मा के साथ जोड़-तोड़ नहीं कर सकते।
परमेश्वर की आत्माओं को एक ना करें तो क्या वो सच्चा परमेश्वर होगा?
फिर तो त्रित्व के सिद्धांत के मुताबिक एक परमेश्वर होने के लिए तीनों को एक में मिलाना पड़ेगा, और अगर उन्हें ना मिलाया जाए तो तीनों में से कोई भी अपने आप में परमेश्वर नहीं है।
हाँ। हाँ, देखो ये। हाँ? हाँ?
त्रित्व के सिद्धांत के मुताबिक अगर हम उन्हें आपस में ना मिलाएँ तो क्या यहोवा परमेश्वर एक सच्चा परमेश्वर नहीं है? त्रित्व सिद्धांत के मुताबिक उन्हें आपस में ना मिलाया जाए तो क्या पवित्र आत्मा परमेश्वर नहीं है? त्रित्व के सिद्धांत के मुताबिक अगर उन्हें आपस में ना मिलाया जाए तो क्या प्रभु यीशु परमेश्वर नहीं है?
हाँ?
त्रित्व के सिद्धांत के मुताबिक क्या हुआ?
हे, एक मिनट रुको, बहुत हो गया। तुम जितना ज्यादा बोलते हो मैं उतना ही ज्यादा क्यों डर जाता हूं? अगर हम त्रित्व के सिद्धांत के मुताबिक चलें तो लगता है कि हम एक सच्चे परमेश्वर को नकार रहे हैं।
हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है ना।
हैं?
धार्मिक जगत परमेश्वर को तीन भागों, तीन व्यक्तियों में बांटता है, फिर एक ही सत्ता में समेट देता है।
हम्म?
यह परमेश्वर को बांटना नहीं है? क्या यह नकारता नहीं है कि परमेश्वर एक ही सच्चा परमेश्वर है?
तो इसका मतलब त्रित्व का सिद्धांत कहीं टिकता नहीं है?
तो जब धार्मिक जगत कहता है कि परमेश्वर प्रभु यीशु के इन वचनों के आधार पर त्रित्व है और उन्हें पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम से बपतिस्मा दो, तो वो प्रभु यीशु के वचनों को तोड़ मरोड़ कर पेश करता है।
फिर मुझे बताओ हमें प्रभु के वचनों को किस ढंग से समझना चाहिए?
परमपिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर बपतिस्मा करने का अर्थ है परमेश्वर के नाम पर बपतिस्मा लेना।
हाँ, ये बात सही है।
साफ कहूँ तो पुत्र परमेश्वर है। अगर लोग इस तथ्य को स्वीकार कर सकें तो वे सीधे ही प्रभु यीशु के नाम पर बपतिस्मा ले सकते हैं।
हाँ। हाँ?
सही है ना?
हाँ।
लेकिन क्या उस वक्त लोगों को पता था कि प्रभु यीशु परमेश्वर हैं?
नहीं तो उन लोगों ने सोचा था कि वो तो नबी हैं।
बिल्कुल। तो उस वक्त अगर लोगों ने सीधे प्रभु यीशु के नाम पर बपतिस्मा लिया होता तो क्या वे उन्हें स्वीकार कर लेते?
मुझे नहीं लगता वो कर लेते।
तो तुम्हें जवाब मिल गया। प्रभु यीशु ने कहा कि उस वक्त लोगों की अपरिपक्वता और अज्ञानता को देखते हुए लोगों को यह बताना कि जब वे बपतिस्मा लें तो वे परमपिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर ऐसा कर सकते हैं।
हाँ।
परमेश्वर के किसी भी नाम पर बपतिस्मा लिया जा सकता है, लेकिन प्रभु ने यह गवाही नहीं दी कि वो एक त्रित्व है।
हम्म। हाँ, ये सहभागिता सही है। त्रित्व के सिद्धांत का वाकई समर्थन नहीं किया जा सकता।
अब समझ में आया?
हम्म।
<laughs>
हाँ, जरा रुको।
अब क्या हुआ?
बाइबल में लिखा है, जब प्रभु यीशु ने बपतिस्मा लिया, स्वर्ग के दरवाजे खुले, पवित्र आत्मा का अवतरण हुआ और वह कबूतर की तरह धरती पर उतर आए और ये कहते हुए आकाशवाणी हुई, यह मेरा प्रिय पुत्र है जिससे मैं अत्यंत प्रसन्न हूँ। पवित्र आत्मा ने गवाही दी कि प्रभु यीशु परमेश्वर का प्रिय पुत्र है। क्या इससे यह साबित नहीं होता कि प्रभु यीशु परमेश्वर का पुत्र था?
ऐसा लगता है हम फिर से एक जैसा ही सोच रहे हैं।
हाँ? अच्छा।
प्रभु यीशु ने स्वर्ग में भी अपने परमपिता से कई बार प्रार्थना की। क्या इससे यह साबित नहीं होता कि यहोवा और प्रभु यीशु परमपिता और पुत्र थे?
हाँ बिल्कुल। परमपिता परमपिता था और पुत्र पुत्र था, तो दोनों अलग व्यक्ति हुए ना। उसमें पवित्र आत्मा को जोड़ दो तो क्या त्रित्व नहीं बन गया?
मैंने भाई झांग से यही तो पूछा था।
हाँ? और फिर क्या हुआ? उनकी बोलती बंद हो गई।
उनकी बोलती बंद हो गई।
हाँ?
तुम्हें कैसे पता?
हाँ, तुम्हारी हमेशा बोलती बंद हो जाती है। हाँ, अब की बार भाई झांग क्या बोले?
आह, भाई ली, अगर आपको लगता है कि यहोवा परमेश्वर और प्रभु यीशु दो व्यक्ति यानी परमपिता और पुत्र हैं, तो प्रभु यीशु को यह स्वीकार्य नहीं है।
हाँ, प्रभु यीशु को यह स्वीकार्य नहीं है?
हाँ, 2000 साल पहले यही प्रश्न किसी ने प्रभु यीशु से पूछा था।
हाँ?
उसने प्रभु से कहा, हे प्रभु, पिता को हमें दिखा दें।
ओह, यानी प्रभु यीशु का शिष्य फिलिपियों।
हाँ, प्रभु यीशु ने उसे क्या उत्तर दिया?
प्रभु यीशु ने कहा था, हे फिलिपुस, मैं इतने दिन से तुम्हारे साथ हूं और क्या तू मुझे नहीं जानता? जिसने मुझे देखा है उसने पिता को देखा है। तू क्यों कहता है कि पिता को हमें दिखा? क्या तू विश्वास नहीं करता कि मैं पिता हूं और पिता मुझमें है?
तो देखो, प्रभु यीशु ने कहा था, जिसने मुझे देखा है उसने पिता को देखा है।
हाँ।
मैं पिता में हूं और पिता मुझमें है।
हाँ।
प्रभु ने यह भी कहा, मैं और पिता एक हैं।
हाँ।
प्रभु यीशु ने साफ तौर पर कहा कि वो और परमपिता एक ही हैं।
हम्म।
वे एक ही परमेश्वर और एक ही आत्मा है।
हाँ, प्रभु यीशु और यहोवा एक ही परमेश्वर हैं?
हाँ,
तो हम कैसे कह सकते हैं कि वे परमपिता और पुत्र हैं?
परमपिता परमेश्वर का आत्मा है और पुत्र परमेश्वर का देहधारी आत्मा है।
हाँ।
इसे हम परमपिता और पुत्र की उपमा देते हैं।
जब प्रभु यीशु ने प्रकट होकर कार्य किया तो एक आकाशवाणी हुई, ये मेरा प्रिय पुत्र है जिससे मैं अत्यंत प्रसन्न हूं। ये पवित्र आत्मा ही था जो उनके देह धारण की गवाही दे रहा था।
हाँ, लेकिन अगर ये बात है तो प्रभु यीशु ने स्वर्ग के आत्मा को अपना परमपिता क्यों कहा?
आ, हम लोग फिर से एक जैसा सोच रहे हैं। अ, ये तुम क्या कर रहे हो?
ओह! भाई झांग ने तुम्हारी एक बार फिर से बोलती बंद कर दी ना?
गलत। इस बार उनकी बोलती बंद हो गई।
हाँ?
<laughs> उन्होंने मुझे मूल पाठ के दो अंश पढ़कर सुनाए और मैं समझ गया।
हाँ, मूल पाठ? कौन सा मूल पाठ?
आ, ये सब तो अपने ग्रुप के चैट में है।
अच्छा, जरा देखो।
हाँ देखो। जब प्रार्थना करते हुए यीशु ने स्वर्ग में परमेश्वर को पिता के नाम से बुलाया तो यह केवल एक सृजित मनुष्य के परिप्रेक्ष्य से किया गया था, केवल इसलिए कि परमेश्वर के आत्मा ने एक सामान्य और साधारण देह का चोला धारण किया था और उसके पास एक सृजित प्राणी का बाह्य आवरण था। यद्यपि उसके भीतर परमेश्वर का आत्मा था, उसका बाहरी स्वरूप अभी भी एक साधारण व्यक्ति था। इसलिए यीशु का स्वर्ग में परमेश्वर को पिता बुलाना वैसा ही था जैसा कि तुम लोगों ने पहले उसे पिता कहा था। उसने सृष्टि के एक व्यक्ति के परिप्रेक्ष्य से ऐसा किया।
क्योंकि वह देह धारण था, उसे परमेश्वर का प्रिय पुत्र कहा गया और इससे पिता और पुत्र के बीच का संबंध आया। यह बस स्वर्ग और पृथ्वी के बीच जो विभाजन है उसके कारण हुआ। यह नहीं कहा जा सकता कि वह परमेश्वर नहीं है, क्योंकि वह देह के दृष्टिकोण से पिता से प्रार्थना करता है। यद्यपि उसे परमेश्वर का प्रिय पुत्र कहा जाता है, वह अभी भी परमेश्वर है, क्योंकि वह आत्मा का देह धारण है और उसका सार अब भी आत्मा है।
आमीन।
हाँ, इन वचनों से तो एकदम साफ हो जाता है।
हाँ।
प्रभु यीशु देहधारी था और सृजित इंसान के नजरिए से उसने स्वर्ग के आत्मा को अपना परमपिता कहा।
बिल्कुल। और यही मसीही की विनम्रता और आज्ञाकारिता थी। सृजित इंसान के नजरिए से प्रभु यीशु चाहे आत्मा से प्रार्थना करता हो या परमेश्वर के रूप में बोलता या कार्य करता हो, उसका सार हमेशा दिव्य था। वे हमेशा से यहोवा के रूप में वही परमेश्वर और आत्मा थे। वो यहोवा का पुत्र नहीं था, जैसा कि लोग सोचते हैं।
ओह,
परमेश्वर देहधारी होकर धरती पर आया, जैसा कि आसमानी बुजुर्ग के बारे में पुरानी कहावत है। वो मृत्यु लोक में अवतरित हुआ।
ओह, अब मैं समझा। परमेश्वर का देहधारी स्वरूप किसी भी नजरिए से बोले और कार्य करे, वह फिर भी स्वयं परमेश्वर है।
बिल्कुल सही।
हाँ?
दरअसल व्यवस्था के युग में परमेश्वर ने कभी भी देह धारण नहीं किया, बल्कि वो आत्मा था, तो परमपिता और पुत्र का अस्तित्व ही नहीं था।
हाँ? परमपिता और पुत्र की कल्पना तब अस्तित्व में आई जब परमेश्वर ने देह धारण किया।
हाँ, जब देहधारी रूप में परमेश्वर का कार्य समाप्त हो गया तो वो आत्मिक लोक में लौटकर आत्मा के रूप में विद्यमान रहा।
हाँ?
उसके बाद परमपिता और पुत्र की कल्पना समाप्त हो गई।
ओह,
सच्चाई यह है कि धार्मिक जगत परमेश्वर के देह धारण के सत्य को समझा ही नहीं। इसलिए जब उसने प्रभु यीशु को परमपिता के रूप में स्वर्ग के परमेश्वर से प्रार्थना करते देखा तो उसने यहोवा परमेश्वर और प्रभु यीशु के संबंध को परमपिता और पुत्र का संबंध मान लिया। जब परमपिता ने पवित्र आत्मा को कार्य करने के लिए भेजा तो उसकी कल्पनाएं जाग गईं और उसने त्रित्व का भ्रांतिपूर्ण सिद्धांत गढ़ लिया।
हाँ।
तुम्हें नहीं लगता कि यह बात बहुत ही हास्यास्पद है?
ओह, अच्छा। तो परमेश्वर के त्रित्व होने का सिद्धांत इस तरह अस्तित्व में आया।
हाँ,
लोगों को परमेश्वर के देह धारण का कोई ज्ञान या समझ तो नहीं थी, इसलिए उन्होंने परमेश्वर को तीन भागों में बांट दिया। यह ज्ञानता का बेजोड़ नमूना है।
बिल्कुल सही। भाई झांग ने मुझे एक भजन भी सिखाया है।
हाँ?
मैंने भजन के बोल ऑनलाइन चैट ग्रुप में देखे हैं। सुनाऊं क्या?
हाँ हाँ, गाओ ना।
Music.
<laughs>
God is a spirit, but he can become flesh. He can live among men, and he can be above everything. His spirit is omnipresent, his spirit is all inclusive. When he's in the flesh, he can also be throughout the universe.
परमेश्वर सचमुच सर्वसमर्थ है।
In the heavens, he's the Spirit, but also God Himself. When he's among men, he is flesh, but he's still God Himself.
वह अभी भी स्वयं परमेश्वर है।
He may be called by thousands of names, but he remains God Himself. His Spirit expresses all the work.
हाँ?
ये तो बड़ी विस्तृत व्याख्या है। परमेश्वर के आत्मा में सब कुछ समाहित है, वो सर्वव्यापी है।
हाँ।
वो भले ही स्वर्ग की सभी चीजों पर शासन करता हो, पर वो धरती पर कार्य करने और वचन बोलने के लिए भी आ सकता है।
बिल्कुल सही कहा। तो अब सुनते रहो।
हाँ?
His redemption through crucifixion was the direct work of his Spirit.
The direct work of His Spirit.
And so too is the proclamation unto all nations in the last days.
The direct work of His Spirit.
At all times God can just be called the Almighty One True God.
Almighty God.
The all-inclusive God Himself, the distinct persons don't exist. Nor does the idea of the Father, the Son, the Holy Spirit. In heaven and on earth, there's only one God.
हाँ, परमेश्वर के कार्य सचमुच चमत्कारी हैं।
हाँ, परमेश्वर का आत्मा लोगों के सामने अलग अलग तरह से आ सकता है।
हम्म,
वो स्वर्ग में हर चीज पर शासन करता है, वो धरती पर कार्य करने, इंसान को छुटकारा दिलाने और उसे बचाने के लिए देह धारण करके भी आ सकता है। वो लोगों को प्रबुद्ध और प्रकाशित करने के लिए उनमें कार्य कर सकता है।
बिल्कुल।
परमेश्वर कार्य करने के लिए चाहे आत्मा के रूप में प्रकट हो या देहधारी के रूप में, लेकिन कार्य सदा वही परमेश्वर करता है। वह कभी दो परमेश्वर या दो आत्मा नहीं बन सकता।
वो सदैव ही एक सच्चा परमेश्वर है।
सही बात है। परमेश्वर सर्वशक्तिमान और बुद्धिमान है। इंसान उनकी था नहीं पा सकेगा।
सच है।
इंसान की धारणाओं के अनुरूप लोग चाहे कितने भी अच्छे सिद्धांत प्रस्तावित करें, लेकिन वो बिल्कुल भी वास्तविक नहीं है। केवल एक ही परमेश्वर है। ये अनंत काल तक ना बदलने वाली सच्चाई है जिसे कोई नहीं नकार सकता।
बिल्कुल। त्रित्व के जिस सिद्धांत से धार्मिक जगत चिपका हुआ है, वो तलवार की धार पर चलने जैसा है। ये मजबूत आधार नहीं है।
<laughs> ये वाकई समझ गया।
<laughs>
त्रित्ववादी सिद्धांत लोगों की धारणाओं और कल्पनाओं पर आधारित है। ये भ्रांति है। त्रित्व का कोई अस्तित्व ही नहीं है।
हाँ, वो तो है। सच कहूं तो जब भी मैं पादरी को त्रित्व पर बात करते सुनता हूं तो लगता है मेरा दिमाग कीचड़ से भरता जा रहा है।
हाँ,
जितना सुनता हूं उतनी ही उलझन होती है।
सही कहा।
और अगर उनसे सफाई मांगो तो पादरी बस इतना कह देते हैं कि त्रित्व।
त्रित्व एक गहरा रहस्य है।
हाँ?
इंसान में उसे साफ तौर पर समझने की अक्ल कभी नहीं आएगी।
हाँ।
इस पर विश्वास करने के लिए हम बस अपनी आस्था पर भरोसा कर सकते हैं।
हो? सुना आपने? जाहिर है ये एक पुरानी कहावत, एक भ्रांति है। इसे तो पादरी भी नहीं समझा सकते, इसलिए वो इसे एक रहस्य कहते हैं। ये रेत का महल बनाने जैसा है, ये कहीं नहीं टिकता।
एकदम सच है। जो धार्मिक अगुवा बाइबल को समझने का दावा करते थे, उन्होंने ही अपनी धारणाओं और कल्पनाओं के आधार पर त्रित्ववादी सिद्धांत की भ्रांति को जन्म दिया है। उन्होंने लोगों को उलझा दिया और विश्वासियों को पीढ़ी दर पीढ़ी धोखा दिया।
लोगों को नुकसान पहुंचाया है।
इससे भी बुरा, यह सिद्धांत विभाजनकारी और परमेश्वर की निंदा करने वाला है। परमेश्वर के वचन कहते हैं, इतने सालों में परमेश्वर तुम लोगों के द्वारा इस प्रकार से विभाजित किया गया है, प्रत्येक पीढ़ी द्वारा इसे इतनी सूक्ष्मता से विभाजित किया गया है कि एक परमेश्वर को बिल्कुल तीन अलग भागों में बांट दिया गया है। और अब मनुष्य के लिए यह पूरी तरह से असंभव है कि इन तीनों को फिर से एक परमेश्वर बना दिया जाए, क्योंकि तुम लोगों ने उसे बहुत ही सूक्ष्मता से बांट दिया है। यदि मेरा कार्य सही समय पर शुरू ना हो गया होता तो कहना कठिन है कि तुम इस तरह ढिटाई से कब तक चलते रहते। इस प्रकार से परमेश्वर को विभाजित करते रहने से वह अब तक कैसे तुम्हारा परमेश्वर बना रह सकता है? क्या तुम लोग अब भी परमेश्वर को पहचान सकते हो?
और ये एक बहुत ही गंभीर समस्या है ना?
हाँ, बिल्कुल।
लगता है धार्मिक जगत के अगुओं और धर्मशास्त्रियों को बाइबल की कोई समझ नहीं है।
सही है।
भले ही वे बाइबल को समझा सकते हों, लेकिन उनके अंदर परमेश्वर को लेकर गलतफहमी है। दरअसल वे परमेश्वर को जानते ही नहीं, वरना वे लोगों को धोखा देने के लिए त्रित्ववादी सिद्धांत को कभी जन्म नहीं देते।
बिल्कुल सही। बिल्कुल सही है। त्रित्व के रूप में परमेश्वर का सीमांकन परमेश्वर के स्वभाव का अपमान है।
त्रित्ववादी सिद्धांत ने करीब 2000 सालों से धार्मिक जगत को धोखा दिया है, लेकिन आखिरकार अब सच्चाई उजागर हो गई है।
हम्म। बादल छंट गए और नीला आसमान दिख रहा है।
प्रभु का धन्यवाद।
हाँ।
हाँ?
हाँ?
लेकिन मैं उलझन में हूं।
हाँ?
अगर 2000 सालों से त्रित्ववादी सिद्धांत की दुष्ट भ्रांति को कोई नहीं समझ पाया, तो भाई झांग ने इसे कैसे समझ लिया?
<laughs>
असली सवाल यह है, उन्होंने ग्रुप में जो कुछ पोस्ट किया है वो सब किसने कहा?
अरे उद्धरण का स्रोत देखो।
हाँ, उसका स्रोत? वचन देह में प्रकट होता है से। हाँ?
वचन देह में प्रकट होता है। वचन खुद अंत के दिनों में मसीही सर्वशक्तिमान परमेश्वर ने व्यक्त किए हैं। प्रकाशित वाक्य के अनुसार ये वो वचन हैं जो पवित्र आत्मा ने कलीसियों से कहे हैं।
तो भाई झांग ने सर्वशक्तिमान परमेश्वर को स्वीकार कर लिया?
एकदम सही। सर्वशक्तिमान परमेश्वर वापस आया प्रभु यीशु है।
हाँ।
परमेश्वर प्रकट होकर सत्य व्यक्त ना करता और इन रहस्यों को उजागर ना करता तो प्राचीन दुष्ट भ्रांति और त्रित्ववादी सिद्धांत का पर्दाफाश और कौन कर सकता था?
हाँ। हाँ, फिर इंतजार किस बात का?
हाँ।
चलो भाई झांग को ढूंढते हैं, सर्वशक्तिमान परमेश्वर के अंत के दिनों के कार्य की जांच पड़ताल करने।
किस लिए? आ, मैं नहीं जा रहा।
हाँ हाँ।
अरे मैं उन्हीं से तो मिलकर आया हूं।
ओ, ये तो जांच पड़ताल कर चुके हैं।
<laughs>